नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि हमने input device of computer के बारे में बात करेंगे इस video में। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं input device of computer. ये डिवाइस आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों, एक या दो नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। आइए दोस्तों शुरू करते हैं input device of computer. First device है दोस्तों आपका mouse. ये computer की input device है, नाम है mouse. नेक्स्ट डिवाइस है दोस्तों keyboard. Keyboard भी computer की input device है, ये keyboard होता है, ये computer की input device है। नेक्स्ट डिवाइस है दोस्तों स्कैनर। स्कैनर भी input device है, ये स्कैन करने के काम आता है। नेक्स्ट डिवाइस है दोस्तों बार कोड स्कैनर। ये बार कोड स्कैनर है दोस्तों, ये input device के input device है, ये बार कोड होता है, इसको ये स्कैन करता है, इसलिए input device में आता है। नेक्स्ट डिवाइस है दोस्तों आपका टच पैड। टच पैड आपकी input device है, ये आपको लैपटॉप वगैरह में देखने को मिल जाएगी, ये भी input device के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट डिवाइस है आपकी joystick. Joystick input device के अंतर्गत आती है। joystick से जो आपका दोस्तों वर्क होता है, ये गेम वगैरह खेलने के काम आती है, या ऑटो कैड एक सॉफ्टवेयर होता है, उसे भी वर्क करने के लिए joystick वर्क आता है, वर्क में आती है। नेक्स्ट डिवाइस है दोस्तों आपकी camera. Camera भी input device के अंतर्गत आता है दोस्तों। नेक्स्ट डिवाइस है आपकी light pen. Light pen भी आपकी input device है, ये मोबाइल या किसी टच पैड पे चलाने के लिए काम आती है light pen. नेक्स्ट डिवाइस है आपकी वेब कैम। वेब कैम भी input device के अंतर्गत आता है, ये आपके लैपटॉप या computer पर वेब कैम को लगा के फ़ोटो वगैरह खींचने के काम आती है, ये input device. नेक्स्ट डिवाइस है आपकी ग्राफिक टैबलेट। ग्राफिक टैबलेट भी आपकी input device है, ये computer से कनेक्ट करके इस पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, तो ये input device है। नेक्स्ट डिवाइस है आपकी touch screen. Touch screen भी आपकी input device के अंतर्गत है, आती है। आजकल आपके लैपटॉप वगैरह और computer भी touch screen के आ रहे हैं, तो वो touch screen भी input device के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट डिवाइस है आपकी microphone. Microphone आपकी input device है, इसे आप माइक भी बोलते हैं, ये input device के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट डिवाइस है दोस्तों इसमें आपकी O M R, O M R reader. O M R reader है दोस्तों, ये, ये input device के अंतर्गत आता है। ओ, ओ एम आर रीडर क्या होता है, जो आप एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं, जो उसमें आपको आंसर शीट मिलती है उसको ओ एम आर शीट बोलते हैं। उसको रीड करने के लिए जिस रीडर का उपयोग होता है उसको ऑप्टिकल मार्क रीडर बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है दोस्तों, ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो ये मार्क रीडर input device के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट input device में आते हैं आपके M I C R M I C R magnetic ink card reader, magnetic ink card reader है। ये आपको बैंक में देखने को मिलेगा। जो आपके चेक होते हैं, चेक पर एक विशेष इंक के द्वारा लिखा हुआ होता है, उसको रीड करने के लिए ये मैग्नेटिक इंक कार्ड रीडर का उपयोग होता है, तो ये input device के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट डिवाइस है आपकी दोस्तों रिमोट। ये टीवी का रिमोट है दोस्तों, टीवी या सीडी डीवीडी किसी का रिमोट हो वो आपके input device के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट में दोस्तों आपको हमारे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अगर आपको हमसे जुड़ना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching this video. धन्यवाद।